प्यारे बच्चों, अब आपको कहानी सुनाएंगे Janwaron Ki Qadar। एक दफा का जिक्र है कि एक धोबी के पास एक कुत्ता था। वो उसके घर की निगरानी करता। एक रात धोबी के घर पर चोर आया। धोबी गहरी नींद में था। धोबी का कुत्ता ऊँघ रहा था। जब कुत्ते को आहट महसूस हुई, चौकन्ना हो गया। उसने भौंकना शुरू कर दिया। कुत्ते का शोर सुनकर चोर घबरा गया और वापस भाग गया। कुत्ते के शोर की वजह से धोबी भी जाग गया। वो कुत्ते के पास आया तो उसे कोई दूसरा आदमी दिखाई नहीं दिया। नींद खराब होने की वजह से धोबी गुस्से में आ गया। आओ देखा न ताओ, कुत्ते को मारना शुरू कर दिया। अगले दिन धोबी कुत्ते को घाट पर ले गया। रात वाला चोर दोबारा घाट पर आ गया। कुत्ते ने चोर को देख लिया, मगर मार के डर की वजह से कुछ ना बोला और चुपचाप बैठा रहा। चोर धोबी के सारे कीमती कपड़े उठाकर ले गया। जब धोबी को मालूम हुआ कि उसके सारे कपड़े गायब हैं तो उसने चिल्लाना शुरू कर दिया। कुत्ता अब भी खामोश बैठा था। जब धोबी ने देखा कि कुत्ते की मौजूदगी में चोर कपड़े चोरी करके ले गया है तो उसे अपने कुत्ते पे बहुत गुस्सा आया और उसको मारना शुरू कर दिया। कुत्ता मालिक की मार से दिल बर्दाश्ता होकर जंगल की तरफ निकल गया और वापस उसके पास ना आया। ये सोच करके ऐसे शख्स के साथ क्या रहना जिसे दोस्त और दुश्मन की भी पहचान नहीं। तो प्यारे बच्चों, हमेशा जानवरों की कदर करें, क्योंकि वो भी अल्लाह ताला की जानदार मखलूक है।